नमस्कार, आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। राजस्थान में मुख्यमंत्री कौन बनेगा उसको लेकर लगातार रेस में बाबा बालकनाथ का नाम सामने आ रहा है। और देखिए, एक और हमने तस्वीर देखी कि जेपी नड्डा Amit Shah से मिलने के बाद वसुंधरा राजे सिंधिया गाड़ी में बैठती है तो मुस्कुराती हैं। तो अब News में ये हेडलाइंस चल रही है कि क्या वसुंधरा को मना पाए जेपी नड्डा और Amit Shah. ऐसे में देखिए अटकलें तेज हैं और BJP अभी तक पत्ते नहीं खोल रही है। हो सकता है आज BJP कुछ इशारा दे दे, लेकिन इससे कुछ कहना ठीक नहीं होगा। इस बीच बड़ी खबर सामने आई है कि राजस्थान के सीकर में मौजूद Congress नेता के रिजॉर्ट आपणो राजस्थान में, उस रिजॉर्ट में जो वसुंधरा राजे के बेटे हैं उन्होंने विधायकों को बुलाया दुष्यंत। और देखिए यहां पर दुष्यंत सिंह ने कई विधायकों को बुलाकर बातचीत करवाई है वसुंधरा राजे सिंधिया से। और ऐसे में यह भी अटकलें तेज हो रही है और इसका खुलासा किया है किशनगंज के देखिए विधायक हैं ललित मीणा, उनके पिता हेमराज मीणा ने यह खुलासा किया है। जो Congress नेता है सुरेश चौधरी, उनका यह रिजॉर्ट था आपणो राजस्थान, और उसमें वहां भाजपा विधायकों को ठहराने के गंभीर आरोप लगे हुए हैं और ये आरोप हैं वसुंधरा राजे के पुत्र और सांसद दुष्यंत सिंह में। दर्शकों आपको बता दें कि मुख्यमंत्री सबको चाहिए होता है कि मैं मुख्यमंत्री बनूं। अब किरोड़ी लाल मीणा मिलकर आए, दिया कुमारी मिलकर आई, वसुंधरा राजे सिंधिया मिलकर आई, बाबा बालकनाथ मिलकर आए, तो चारों में से किसका नाम ले? हमें भी कुछ ठीक नहीं लग रहा है किसका नाम ले, क्योंकि सबके नामों के आगे किसी ना किसी से इशारा BJP ये दे सकती है कि जो सबसे लोकप्रिय होगा उसका नाम आगे हो सकता है, या फिर राजस्थान की सियासत को BJP समझती है, BJP जीत कर आई है, बहुमत का आंकड़ा पार किया है। ऐसे में मैं आपको बता दूं कि नो डाउट बाबा बालकनाथ का नाम सामने चल रहा है। नाथ संप्रदाय के होने के बाद उनका नाम सबसे ज्यादा केवल इसलिए क्योंकि राजस्थान में गुंडागर्दी फैल गई थी और ये आम जनता का कहना है कि गहलोत सरकार में गुंडागर्दी फैल गई थी। सुखदेव गोगामेडी की हत्या के बाद ये डिमांड ज्यादा आ रही है। और अब देखिए बाबा बालकनाथ पर कई ऐसी लेखनी प्रकाशित हो रही है कि उनका जीवनी कैसा रहा है, तो ये दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं बाबा बालकनाथ सबको मात दे सकते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल वही लायक हैं। देखिए अगर किसी भी नेता ने पार्टी के लिए इतनी मेहनत की हो तो लायक सब नेता होते हैं, लेकिन मुहर उनके नाम पे BJP लगाएगी जो सभी पायदानों में फिट बैठ सके। अब देखिए यहां मैं आपको बता दूं कि हेमराज मीणा के अनुसार उनके बेटे यानी वसुंधरा जी के भी बेटे हैं दुष्यंत सिंह जी, उनके बेटे ललित मीणा सहित पांच विधायकों को इस रिजॉर्ट में रोका गया था। जहां वो गए तो विधायक कंवर लाल ने उन्हें रोक लिया और उन्हीं से उलझ गए। अब BJP कह रही है कि आला कमान को जब इस बात का पता चला कि आपड़ो राजस्थान नाम के रिजॉर्ट में जो कि Congress के अशोक चौधरी का है, उसमें हमारे भाजपा के विधायक ठहरे हैं, तो देखिए आला कमान के कुछ पदाधिकारी, BJP के कद्दावर नेता तुरंत रिजॉर्ट पहुंच गए थे और वहां से अपने विधायकों को लेकर BJP मुख्यालय आ गए थे। BJP कतई नहीं चाहेगी कि एक मुख्यमंत्री को लेकर हमारी पार्टी के अंदर अंतरकला हो।
सीपी जोशी ने भी क्लियर किया है कि हमारे अंदर कोई बाड़ेबंदी नहीं है, कोई अंतरकला नहीं है। और देखिए यहाँ पर सबसे ज्यादा वसुंधरा राजे के ऊपर यह आरोप लग रहा है कि वो बाड़ेबंदी कर सकती हैं। देखिए 20 से ज्यादा विधायक वसुंधरा के पाले में हैं, उनको सपोर्ट करते हैं, पुरानी नेता है, रानी रही है, एक बड़े रजवाड़े खानदान से वसुंधरा की यहाँ पर उपस्थिति मौजूद होती है। और इसी के तहत आला कमान कह रही है कि हमने खारिज कर दिया है, कोई संभावना बाड़ेबंदी की नहीं है, हमारे कोई विधायक आपस में नहीं लड़ेंगे। तो इस बीच आपको बता दें कि अटकलें तेज हो गई हैं। बाबा बालकनाथ की माताजी से भी अब मीडिया पहुंच रही है इंटरव्यू करने, और जब उनकी माताजी से पूछा गया क्या आप चाहती हैं कि बाबा बालकनाथ अपने यहाँ पर अपने जीवन में वापस लौट जाएं या फिर समाज के लिए काम करें और मुख्यमंत्री बने, तो उनकी माताजी मुस्कुराकर कहती हैं कि नहीं, हमने अपने बेटे को समाज के लिए काम करने के लिए प्रेरित किया है और मैं चाहूंगी कि शादी अभी नहीं लेकिन हाँ समाज के लिए काम करे। तो देखिए ये सब इंटरव्यू वायरल होने का मतलब ये है कि बाबा बालकनाथ अभी सुर्खियों में छाए हुए हैं। और देखिए मस्तनाथ मठ के महंत हैं और आठवें प्रमुख महंत हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि यहाँ पहले उनका पुराना नाम यानी वास्तविक नाम उनका पंकज था। पंकज से आपको बता दें उनका नाम बदला और अब बाबा बालकनाथ के नाम से पूरी दुनिया उनको जानती है। और देखिए गहरी आस्था है सामाजिक कल्याण के लिए, जैसे Yogi आदित्यनाथ को हमने देखा वैसे ही बाबा बालकनाथ आगे बढ़ रहे हैं। देखिए कहा जा रहा है कि काम करते करते, मेहनत करते करते Yogi के बराबर इनकी छवि हो सकती है, क्योंकि इनका नाम सबसे ज्यादा आगे चल रहा है। साधु संतों का इन पर बहुत बड़ा असर रहा है और साधु संतों के संपर्क में आने के बाद इनका नाम पंकज से गुरुवार को जन्म लेने के कारण गुरुमुख हो गया और गुरुमुख के बाद इनको साधु संतों ने महंत बाबा बालकनाथ Yogi नाम दे दिया। तो दिलचस्प कहानी है इनकी। देखिए त्याग है, तपस्या है। अगर आप देखेंगे भारत की राजनीति में जो जिसने त्याग किया, जिसने पारिवारिक सुख मोह माया को छोड़ा है, वो समाज के लिए एकाग्रित होकर आगे आता है। और हम इसका सबसे ताजा एग्जाम्पल देख सकते हैं देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी को। Narendra Modi जी के बाद जिसने अपनी गृहस्थी छोड़ी उनका नाम है Yogi आदित्यनाथ, आज दो बार चुनकर आए। और देखिए इन दोनों के बाद राजस्थान के लिए बाबा बालकनाथ का नाम आगे आना ये बहुत बड़ी बात है कि गृहस्थ जीवन को छोड़कर सामाजिक कल्याण के लिए बाबा बालकनाथ आगे आ रहे हैं। तीन राज्यों में हुई BJP की शानदार जीत के बाद BJP अपने पत्ते नहीं खोल रही है। एमपी में कहा जा रहा है शिवराज मामा लौटेंगे, मेहनत उनकी ही थी तो शिवराज सिंह चौहान लौट सकते हैं। छत्तीसगढ़ में भी हम कुछ नहीं कहेंगे और राजस्थान में तो सबसे ज्यादा जनता नजरें गड़ाई है, कौन होगा, कौन होगा, कौन मुख्यमंत्री होगा। अब देखिए ऐसे में बाबा बालकनाथ की जीवनी इस पर प्रकाशित हो रही है, किस तरीके से उन्होंने इतना सेक्रीफाइस किया है समाज के लिए, किस तरीके से उनकी वीडियो वायरल हुई। एक वीडियो में वो कह रहे हैं कि अब राजस्थान में सिक्का हिला, यानी कि राजस्थान में कोई गलती किसने की तो प्रशासन इसका जिम्मेदार होगा। यानी कि प्रशासन को लेकर भी बाबा बालकनाथ सशक्त नजर आ रहे हैं कि अगर गलती हुई, जनता की सेवा करने में कोई सुरक्षा में चूक होती है तो इसका जिम्मेदार प्रशासन होगा। यानी कि प्रशासन को भी दुरुस्त बनाने के लिए बाबा बालकनाथ लगातार निरंतर प्रयास कर रहे हैं और यही वजह है कि बार-बार जनता बाबा बालकनाथ के नाम पर मुहर लगवाना देखना चाहती है। आपको बता दें कि वसुंधरा राजे सिंधिया को भी पीछे नहीं कहेंगे हम। वसुंधरा की वजह से BJP की पैठ है, ये बात सभी BJP आलाकमान कहते हैं कि BJP की राजस्थान में पकड़ वसुंधरा राजे सिंधिया के कारण पुराने समय से चली आ रही है, तो आला कमान उनको बिल्कुल नाराज नहीं करेगी। हो सकता है कोई बड़ा पद दे दे, हो सकता है ज्यादा प्रेशर हो तो कहीं मुख्यमंत्री ना बना दे। अब बाबा बालकनाथ के आगे उनका नाम फीका पड़ता दिखाई दे रहा है। इसके साथ मैं आपको बता दूं कि तस्वीरों में भी जनता इशारे समझ लेती है। जेपी नड्डा से मुलाकात, किरोड़ी लाल मीणा की भी मुलाकात, दिया कुमारी की भी मुलाकात, ये सब दिखा रहा है कि किसी एक नेता को तवज्जो नहीं दिया जा रहा है। राजस्थान में पूरी सोच समझ के साथ एक नेता पर मुहर लगा दिया जाएगा, लेकिन बाबा बालकनाथ अभी देखिए रेस में सबसे आगे चलते दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ अगर बातचीत की जाए तो BJP वो पार्टी है जो अंत में चौंका देती है जनता को, और जनता को ही नहीं ऑपोजिशन को भी चौंका देती है। तो ऐसा भी हो सकता है कि ना बाबा बालकनाथ बने, ना वसुंधरा राजे सिंधिया बने, ना दिया कुमारी, ना किरोड़ी लाल मीणा। हो सकता है BJP एक नया चेहरा लाए जो किसी ने सोचा तक नहीं होगा। लेकिन मैं ये नहीं कह रही हूं कुछ भी हो सकता है, लेकिन मैं ये कह रही हूं अभी बिल्कुल इंतजार करना होगा और बिल्कुल इस बात को निर्धारित नहीं करना होगा कि अगर रेस में किसी का नाम आगे चल रहा है तो वही मुख्यमंत्री होगा। लेकिन संभावनाओं पर देखिए यहां पर उम्मीद टिकी हुई है, संभावनाएं जताई जा रही है कि बाबा बालकनाथ का ही नाम सामने आ रहा है। जिस तरीके से कहा जा रहा है सामाजिक कल्याण के लिए आगे चल रहे हैं और जिस तरीके से राजस्थान की उथल-पुथल राजनीति को वो संभालेंगे, माफियागिरी हटाएंगे, गोगा मेड़ी की हत्या के बाद ज्यादा डिमांड बढ़ गया, तो हो सकता है कि राजस्थान में जो महिलाओं के साथ अत्याचार, दुराचार, इन सबको देखते हुए हो सकता है कि बाबा बालकनाथ उस कुर्सी पर सटीक बैठेंगे। तो इंतजार कीजिए और मैं चाहूंगी आपकी राय, क्या आपको भी लगता है कि बाबा बालकनाथ ही होने चाहिए या फिर कोई अन्य नाम? जरूर कमेंट ड्रॉप करें। बहुत शुक्रिया आपका The News से जुड़ने के लिए।